एक बड़ा ही इंट्रस्टिंग वाक्या वाया, एक फोन आया मेरे कोड़ उस्ट्रेलिया तो, वो जड़े पाई साब सी, वो ट्रक चलाआ दिया है, उन्हा नाख्या जी मेरे गले दे वेचे इनना कुछ अटकदा है कि मेनू बार-बार एमे बार-बार करना पिंदा है, उस अंदर ही उन्हा ने कटो कट सो वार एमे कीता, तो बड़ा लाउडली कीता, एमे दे होर भी पेशेंट आदेने साड़े कोल, वो बार बैठे हों दिये, अवाज अंदर तिकना आदिये, इनना जादा गले दे वेचे कफ फास्दा है कि उन्हा नू लाउडली एक करना पिं पिछले तेन साला तो द्वाई कार रहे हैं, अजे प्रॉबलम है, अजे वाद दी जा रही है, मतलब प्रॉबलम कटी नहीं, डे बाई डे जड़ी प्रॉबलम है, वो एग्रिवेट हो रही है, तो मैं उनना पुछे है, मैं कहीं तुसी सारनल पहले मेनू जड़ी तुसी जे उन दी पिक्चर सेंड करो वट सबते, मैं द्वाईयां वेखियां, उनना ने एक एंटिवर्टिक, पिछले तेन साल तो रेगुलर दे रहे हैं, एक एंटि एलर्जिक, एक पेंटेपराजोल, देनाल, डॉम पेरिडन, खाली पेट वाला कैपसूल, मैं कहा वीर जी, न गले दे वेच इनना जड़ा बल्गम फास्ता है, एक बेसीकली तो अनू जड़ी तो अड़ी परकिर्ती है, कफ परकिर्ती, एक तो अनू कफ दा ही रोग है, एक पित दी प्रॉब्लम नहीं एगी तो अनू, वांदे जी, कई वरी कबराट एननी होंती है, जिवे असी ट्र अनू रोकना पीनता है, रोक के थोड़ा ज़ा पानी पीवांगा, बैठांगा ता कबराट खतम होंती है, साव ही ओखा हो जानता है, तो होन पोजीशन एमें दी होगी, कि जिवे मैं चपाती खानना, रोटी खानना, या कोश्वी खानना, तो ओ गड़े च फसन लग प्या नाल नाल एक कोट में नू पाणी पीना पीता है, मैं उन्ना आखहा मैं किया जी विखो जड़ा तूसी ट्रीटमेंट ले रहे हैं रे जी एको ट्रीटमेंट किसी होड़ा चीज़ दैं, ये तो अड़ा ट्रीटमेंट नहीं है का, बूजज्जा ए क्योंकि तो अनू एक कफ बहुत बान रहे है। तो मैं वीर जी उनुँ समझाया कि तुझी इनने लंबे टाइम तो जड़ियां द्वाईयां कार रहे हो वो द्वाईयां दे कारण तो अड़े अंदर खुशकी इननी पैदा होगी है कि कफ है उच सुक गया है। उच ज़ादा जड़ा काफ है उच गड़े च चिपक गया है यह है तोड़ा बेसिक प्राब्लम एकवरी पेशेंट नो वीर जी समझा दिये ना कि तो अनू ए बीमारी है तो समझो 90% है बीमारी खतम हो जाती है क्योंकि जे बीमारी समझा आगी तो ओंदे पैरामेटर स ओंदी द्वाईयां ओंदी प्रेज आप ही जड़ा पेशेंट है वे इंटरस्टिंगली समझ दैसा डेकोड़ों यह बड़ा एक प्लस पॉइंट है कि अगले नो पूरी बीमारी समझा देओ कि तेनू ऐ प्राबलम है बेसिकली प्रेज दसे की प्रेज करने बहुत जादा जरूरी ने प्रेज नहीं करांगे कफ प आइसख्रIEM कौल डृंक यह बंद करौ नंबर तेन मैंगो या मैंगो शेक 100% बंद करौ चोथा बनाना या बनाना शेक 100% बंद करौ कारण ये मैंगो या बनाना किते भी होए एक कैल्शियम कारबाइड ची पकाया जानता है तो कैल्शियम जड़ा है कैल्शियम कारबाइड है वो बहुत ज़्यादा कफ वरीदी करता है एक चीज में उननों और दसी मैं कहा जाड़ी लसी है न यह बहुत ज़ादा कफ रिदी कार दी है कफ परकृती वाले आनूं बाकिया नों नहीं करेगी बाकियां नहीं सेफ है तो अगली ज़ादी चीज सी मैं कहा जी बहुत ज़ादा ड्राइफरूट्स ने एथ उसी ना खा थोड़े बोते जड़े ड्राइफ रूट ने उले सक देजे लेकिन बहुत ज़्यादा ड्राइफ रूट ना खाया जी एत आगे कि जड़ियां चीज्जा कफ बना दिया ने यह कफ नुपतला कार दिया ने एत प्रेज उनना नुँ रखना पवेगा दुझ्जा होन मैं क्या तो आड़े गले देवेच तो आनू एह प्रॉब्लम है बार-बार जड़ा कफ है सक्त हो जानत है उन्दे नाड़ों एक नायाब तोफा है आयूरवेद दा ये राबदी दित्ती होई एक नायाब चीज है मुलेठी आइनाक टुकडा मुलेठी दा लेलो तुझी बार-बार उन्नू चूसो देंच मैं कहा जी मिनिममम दस वार चूसो एक वरी टुकडा रखो चार-पांच ग्राम दा ओड़ी ओड़ी चूस दे रहो अद्धे कंटे बाद उन्नू सट दियो फिर नमा टुकडा रख लो उन्दा इफेक्ट ए आएगा क्योंकि यसी कफ नू पतला करन है मुलेठी जड़ी है वो इमीडियेट कफ नू पतला कर दिये तो अड़ा गला साफ हो जेगा कबराट उससे टैम बंद हो जेगी तो अनू मैं कहा जिन्दगी चीन दा अनन्द आजेगा तो अनू राच ट्रक रोक के डिस्टर्ब होंती प्रिशान होंती तो अनू जरूर और कर लो तुसी ओथे ही तोठी एक नुस्खा बना लो ए वीर जी तुसी भी नुस्खा नोट कर लो जड़े बंदे ए आख दे है आयूर वेद दे वेच एंटी अलर्जिक दवा नहीं हैगी स्पेशली उनना नू नोट कर लेना चाहिद है एस तो वदिया दवा एस तो से पूरी दुनिया दे वेच नहीं हैगी स्वंड काली मिर्च ते पिपल कमाल दियां चीजाने तेन स्वंड अपने करे वीर जी मेल जान दिये काली मिर्च अपा सारे जानने या जड़ी छोटी पिपल है उननू मगा हुई आखी दे तिनना नू ब्राबर मात्रा वेच लेलो एक कमाल दा एंटी अलर्जिक चूरन अपने कोड़ आ गया हुण अद्दा ग्राम अद्दा ग्राम में अपा हुण कैलकुलेट किवे करांगे जिनना का कैपसूल दे वेच समान आ दे ना इनना कद्दा ग्राम हुण एन दी जी क्वांटिटी अपा वदा दियांगे न तो फिर कफ क्योंकि होन खुषकी जादा वाद गी ओवर्डोज करांगे देन इटी जे प्राब्लम किसी भी चीज दी जी ओवर्डोज है ओ प्राब्लम पानी ओवर्डोज प्राब्लम रोटी ओवर्डोज प्राब्लम ठिंकिंग ओवर्डोज प्राब्लम क्रिटिसीजम ओव वेच एक नवा स्वेरा आ जाएगा ए जरूरी है कि तुसी एह वला कुछ देन लगातार करो दो देन खा के तुसी उमीद ना करो कि तो अड़ा कफ है या कफ परकिर्ती तो अड़ी खतम हो जेगी परकिर्ती उत्थे ही रेंदी है दोश खतम होंदेने हमेशा ही सुंड काडी मिर्च पिपल तिन्नों बराबर लेके ते तुसी कोट लेना है पी लेना है नूँ बिलकोल ब्रीक कर लो अद्दा अगराम शायद वेच स्वेरे ते शाम तुसी रूटीन दे वेच चाट दे रो ओड़ी ओड़ी तो अड़ा कफ जड़ा बनना अक्सेसिव कफ है थोड़ी जड़ा नुस्का है एवी तुसी नोट कर लो ए इंदा ना है पीनस योग इंदा नुस्का नोट कर लो ए अवले फॉर्म दे वेच है तुसी कार बना सक देजे सानू एस तो वदिया कोई वी दवा नी मिली जड़ी कफ नू इननी जल्दी ठीक कर दी है इंदे वेच है कि छोटी हरड आवला, बेडा, सुंड, काली मिर्च, पिपड, गोड ते थोड़ा जया नमक शैद पाके तुसी ये अवले बनालो दोद दे नाल शाम नू दिने जड़ा दोद है ओ कफ रीदी करता है रात नू ओनना नी करेगा एक कप दोद दे नाल ये लगबग अधा क चम चा, तुसी रोज रुटीन चा ले लो, एक वकरा ही अनानदा आजएगा जिन्दगी चा, तो अड़ा जड़ा कफ है, अक्सेसिव कफ उख खतम हो जएगा